आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने WhatsApp के किसी भी स्टेटस को फोटो या फिर वीडियो को download कर सकते हैं बिना किसी ऐप की हेल्प से। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप इजीली इसे कर सकते हैं।
WhatsApp के स्टेटस को download करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है फाइल मैनेजर एप्लीकेशन में। अब फाइल मैनेजर एप्लीकेशन में आपको जाने के बाद लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट्स है, इस पर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद आप यहाँ पे देखिए एक सेटिंग्स वाला ऑप्शन होगा, तो सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पे शो हिडन फाइल्स आ रहा है, आ, तो show files that are use to run Android and apps, तो इसे आपको ऑन कर लेना है। अब कुछ लोगों को ये सेटिंग्स नहीं मिल रही होंगी, तो इसके लिए अगर आप में फाइल मैनेजर नहीं है तो आपको जाना है प्ले स्टोर पे और यहाँ पे आपको सर्च करना है फाइल मैनेजर। फाइल मैनेजर आपको सर्च कर लेना है और फाइल मैनेजर आपको यहाँ पे एम आई फाइल मैनेजर यहाँ पे आपको इंस्टॉल कर लेना है। मेरे पे पहले से इंस्टॉल्ड है तो इसे आपको कर लेना है। इसी में आपको ये ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। अगर आपका एम आई का फ़ोन है तो बेस्ट है, उसमें तो आपको ये सेटिंग देखने के लिए मिली जाएगी। तो आपको यहाँ पे फाइल्स वाले ऑप्शन में आना है और फाइल्स वाले ऑप्शन में आने के बाद आपको यहाँ पे WhatsApp वाले ऑप्शन में जाना है। अब WhatsApp में जाने के बाद यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन आपको मिलता है और मीडिया में आने के बाद आपने जितने भी स्टेटस आपके हैं आपको पहले एक बार देख लेना है। जैसे कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे WhatsApp पे जो स्टेटस है व्यूड अपडेट्स वो सारे मैं देख चुका हूँ। तो जितने स्टेटस आपके मतलब पहले से ही डाउनलोड हो चुके होंगे, क्योंकि डाउनलोड करता है whatsapp status को तभी आप उसे देख पाते हैं। टेम्परेरी डेटा होता है, ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद वो डिलीट हो जाता है। तो उसे आपको मेक श्योर कर लेना है कि आपका जो स्टेटस है वो आपने देख लिया है। तो उसके बाद जो उसकी फ़ाइल है वो आपकी यहाँ पे फाइल मैनेजर में आके आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पे स्टेटसेस एक ऑप्शन है, इसमें आ जाती है, तो इसे आपको ओपन करना है। और यहाँ पे अब आप देखिए कि इसमें जितने भी स्टेटस लगे हुए हैं सारे यहाँ पे आ चुके हैं। तो लेट सपोज़ कि मैं कोई भी एक पिक देखता हूँ, जैसे ये पिक है, तो यहाँ पे ये पिक मेरी आ चुकी है और यहाँ पे एक वीडियो भी है, ये भी चल रही है। तो जो भी स्टेटस है यहाँ से आपको शेयर करना है तो आप शेयर कर सकते हैं। बाकी अगर आपको यहाँ पे टैप करके इसे मूव करना है तो आप इसको यहाँ से मूव करके अपने फाइल फोल्डर में ले जा सकते हैं और वो आपके फाइल मैनेजर में ही रहेगा, फिर गैलरी में आ जाएगा। और अगर आप इसी को स्टेटस लगाना चाहते हैं तो फिर आप यहीं से स्टेटस लगा सकते हैं। अब कुछ और तरीके होते हैं स्टेटस download करने के, लेकिन वो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि third party application अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके WhatsApp में जो भी डेटा है या फिर आपके फ़ोन में जो भी डेटा है वो सिक्योर नहीं रह जाएगा। तो इस वजह से मैं कोई ऐसा ऐप रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ। ये ट्रिक काफ़ी ज़्यादा simple है और स्क्रीनशॉट भी लोग ले लेते हैं फ़ोटोज़ को, तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं रहती है। इसमें आपको ओरिजिनल फाइल देखने के लिए मिल जाएगी जो अपलोडेड होती है WhatsApp पे।
तो इस तरीके से आप जो स्टेटस है उसे download कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये trick पसंद आई होगी। ऐसी ही ट्रिक्स मैं अपने चैनल पे लाता रहता हूँ और टेक न्यूज़ भी लाता रहता हूँ। तो अगर video पसंद आया हो, video को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाकी की प्लेलिस्ट चेक करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Till then bye bye and take care.